पेट्रोल महंगा हो गया है, डीजल महंगा हो गया है, तो उसका भी एक सब्सिट्यूट हमें मिल सकता है। तो दोस्तों देख सकते हैं एक यूनिक तरीके की बैलगाड़ी आज की इस वीडियो में हम पहली बार आपको दिखा रहे हैं, तो देख सकते हैं। तो सर जी नमस्कार।
नमस्कार।
तो सर ये विचार आया कैसे कि बैलगाड़ी को मॉडिफाई किया जाए?
एक तो ये कि मैं गौपालन से जुड़ा था, दूसरा था कि गौवंश का उपयोग क्या किया जाए।
जी जी।
तो एक दिन मैंने सुबह बच्चों को रिक्शा में जाते हुए देखा, तो रिक्शा में इतने बच्चे थे कि लटके हुए थे।
जी जी। जी जी।
तो मैंने बोला ये परिस्थिति क्यों है? क्योंकि वो बच्चे के जो माँ बाप है वो पैसा देने के लिए तैयार नहीं है और रिक्शा वाला है वो कम दाम में चलाने के लिए तैयार नहीं है। तो उसका समाधान तो हमारे पास है बैल, कि जो बैल से अगर स्कूल के बच्चों को लिया जाए तो मेरे हिसाब से कम खर्च में जा सकते हैं। फिर दूसरा एक विचार आया कि भाई जैसे मैंने शिशु रथ बनाई है, जो पास में खड़ा है वो शिशु रथ है। तो उसके बाद मुझे ध्यान में आया कि किसान बोलते हैं कि हम चार दिन के लिए जो, जो हमें इंटर कल्टीवेशन के लिए जो बैल चाहिए वो चार दिन के लिए बैल क्यों रखें, हमें तो पूरा दिन नहीं है उपयोग, तो क्या करें। तो हमने बोला कि अगर किसान का घर से आने जाने का खर्चा एक लाख रुपया सालाना है जो होंडा से जाता है, तो ये बच सकता है बैल से। तो बैलगाड़ी तो भाई लकड़े की बैलगाड़ी तो आज किसान बैठेगा नहीं, तो क्या किया जाए, तो हम बैलगाड़ी को आधुनिक बैलगाड़ी बना दे।
जी जी। जी जी।
तो हमने उसमें क्या चाहिए, तो कि उसका दिखावा अच्छा चाहिए, उसका एक कलर दिखना चाहिए अच्छा सा, और बैठने का सोफा जैसा होना चाहिए।
जी। जी जी।
तो हमने ये बारह सीटर रिक्शा बना दी जो रोजगारी दे सकती है।
जी जी। जी जी।
भारत के कई दुर्गम विस्तार है जहां आज भी ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी न होने की वजह से उसको परिवहन नहीं मिल रहा है। ऐसे दुर्गम विस्तार में हम ये टेक्नोलॉजी की बैलगाड़ी दे सकते हैं, जीरो टेक्नोलॉजी की। और उसी तरह उसके पास में जो बगल में है वो किसान रथ है, जो किसान का सामान भी ढो सकता है, किसान परिवार को ले जा सकता है और लेबर को भी ले जा सकता है।
जी।
और उस तरीके से जो है वो किसान रथ। तो हमने चार मॉडल बनाए। एक मॉडल था ये जो आप अभी देख रहे हैं वो शिशु रथ है, उसके बगल वाला है वो किसान रथ है, उससे बगल वाला है।
जी।
और और ये जो मैं बैठा हूँ वो है बारह सीटर रिक्शा, ये है कामधेनु रथ है।
जी जी। जी जी। जी जी।
और चौथा एक हमने रथ बनाया है वो है शाही रथ, जो शादी ब्याह में सवारी में जो बड़ा एक ऊंचाई वाला जो सीट रहता है, तो हमने शाही रथ बनाया।
जी जी।
तो चार तरीके के हमने eco one, eco two, eco three, eco four करके हमने इकोलॉजिकल चार गाड़ियों का वर्जन दिया है।
जी।
और ये तरीके से गांव का स्वावलंबन, परिवहन का स्वावलंबन पूरे देश में हम ले जा सकते। और नर गौवंश की।